क्या है कैलाश का रहस्य? क्या आज भी स्वयं शिव जी रहते हैं कैलाश में? आखिर क्यों सुनाई देती है कैलाश पर्वत पे घंटियों की आवाजें? चलिए जानते हैं इस रहस्य को। आज तक mount Everest, जो कि दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है, उस पर करीब सात हजार लोग चढ़ चुके हैं, पर उससे बाईस सौ मीटर छोटी चोटी mount Kailash की चढ़ाई आज तक किसी इंसान ने भी नहीं की है। जिस एक मनुष्य ने वह चढ़ाई चढ़ी, वह कभी बोल नहीं पाया। सतयुग में बने भगवान शिव का घर है कैलाश। पुराणों में इसके बनने का कोई भी उल्लेख नहीं लिखा गया है, लेकिन सभी पुराणों में यही लिखा है कि यह शिव जी का घर है। शिव जी अपने दोनों पुत्रों व माता पार्वती के साथ यहीं रहते हैं। ना ही सिर्फ हिंदुओं में बल्कि बौद्ध धर्म में भी इसकी कई मान्यताएं हैं। बौद्ध धर्म में mount Kailash को mountmeru कहा जाता है। कैलाश पर्वत असीम शक्तियों से भरा हुआ है। वैज्ञानिकों के अनुसार यह करीब एक करोड़ सत्तर लाख साल पहले बना था। कैलाश पर्वत चीन में कैसे गया? यह बात तब की है जब एक बार चीन ने भारत की इकतालीस हजार किलोमीटर जमीन पे कब्जा कर लिया, जिसमें तिब्बत के साथ कैलाश भी शामिल था। हालांकि उस समय जवाहरलाल नेहरू ने कैलाश को बंजर और वीरान बताकर छोड़ दिया और कैलाश चीन के कब्जे में ही रह गया और उसे वापस कभी लिया ही नहीं गया। तब चीन ने कई बार अपने वैज्ञानिकों को रिसर्च करने के लिए कैलाश की चढ़ाई पर भेजा, लेकिन वे हमेशा असफल हुए। साल दो हज़ार एक में चीन ने आखिरी बार अपने वैज्ञानिकों व कई लोगों के समूह को कैलाश पे भेजा और उन्होंने आकर जो बातें बताई वो हैरान कर देने वाली हैं। उन वैज्ञानिकों द्वारा बताया गया कि कैलाश से डमरू और शंख बजने की आवाजें सुनाई देती हैं। उन लोगों ने बताया कि कैलाश चढ़ाई के दौरान उन्हें आवाजें सुनाई दी जैसे कि कोई ओम का जाप कर रहा हो, और ऊपर चढ़ते चढ़ते यह आवाजें इंसानी बर्दाश्त से बाहर हो गई, तो सभी उस पर्वत से उतर गए और नीचे लौट आए। और फिर कई पर्वतारोही द्वारा डमरू बजने की आवाज बताई गई। कहा जाता है वह डमरू महादेव का है और आज भी महादेव वहीं रहते हैं। कैलाश पर्वत पे मौजूद हैं दो सरोवर। कहा जाता है एक सरोवर तो मानसरोवर है और दूसरा है राक्षस झील। जैसे दुनिया में अच्छाई और बुराई है, ठीक वैसे ही मानसरोवर का जल मीठा और अमृत के समान है, जो कि हर दुख को दूर करने वाला है। वही राक्षस झील का पानी इतना खारा है कि वह इंसानों के लिए जहर के समान है। कैलाश पर्वत को पूरी दुनिया का सेंटर पॉइंट माना जाता है, क्योंकि यहाँ से तमाम नदियाँ गंगा, ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदी बहती है।
माना जाता है तमाम शक्तियों की जड़ें यहीं से हैं, क्योंकि यहाँ बसते हैं देवों के देव mahadev. मैं आशा करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, जिसमें कि हमने कैलाश पर्वत के रहस्यों के विषय में बात की। आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट जरूर करें। Thank you for watching.